मंत्री जी को संग्यान में नहीं है वो तो तूटा तो तूटा उसके बाद अभी एक मैने पहले जो नया पीलर का जो पॉंक्रिट हो रहा था उसमें भी क्रैक आ गया तो बहुत बड़ा मुद्धा है इसको अपने अस्तर से दिख्वा लें कि एक साल में फूल नुटने का कारण नहीं पता चल पाया है अगर कुस दुरगटना फिट से घट जाएगा और किस कारण फूटा पता ही नहीं है मैं ये भी माने मंत्री के संग्यान में लाना चाहता हूँ है वहां कि कुछ स्टाफ ने मुझे दिया तो मैं टीम को प्रधान सची महदे को दिखाया फिर से जो पीलर बना था उसमें भी क्रैक आ गया और भविश में फिर से ऐसी घटना ना हो कि आपने बताया कि कोई तस्वीर आपको भेजी गई है जिसमें क्रैक आया है पास जब जबाब मिल गया है जबाब मिल गया है मानिय अध्यक्ष महदय पूरक है मैं मानिय मंत्री जिसे पूछना चाहता हूँ जबाब मिला है कि 2023 तक वो पूल अगवानी सुल्तान गंच कंप्लीट हो जाएगा मैं मानिय मंत्री के संग्यान में लाना चाहता हूँ कि 2021 में भी जब पूछा था, मार्च में तो बोला गया था 22 दिसंबर तक हो जाएगा तो इसमें बोला गया है 23 दिसंबर तक हो जाएगा उमीद करते हैं की हो जाए और दूसरी बात जो महत-महत-پूर्ण है वो फूल तूट गया था बीच में पिछले साल तो जवाब आया है तो मैं पूछा था कि अभी तक इस पे कारवाई क्यों नहीं किया गया है दोसी पदादीकारी के चाहे जो भी वहाँ पे हैं उसमें तो जवाब में आया है कि I.T. Bombay, I.T. Roorkee and I.T. Patna से जाच प्रोफेशर इसमें गए हैं विसेसर प्रोफेशर द्वारा कराया जा रहा है लेकिन बड़ा दुर्भाग कुन अध्यक्ष महुद है कि एक साल में पूल तुटने का कारण नहीं पता चल पाया है अगर कुछ दुरगटना फिर से घट जाएगा और किस कारण तुटा पता ही नहीं है मैं ये भी माने मंत्री के संग्यान में लाना चाहता हूँ कि वहाँ से मुझे कुछ फोटो आया वहाँ के कुछ स्टाफ ने मुझे दिया तो मैं DM को प्रधान सची महोदे को दिखाया फिर से जो पीलर बना था उसमें भी क्रैक आ गया अब बताईए इतना डिजाइन में फॉल्ट है कि स्ट्रेक्शर में फिर सबको तुरवाया जा रहा है चाहे उसमें जो आपने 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 सारे इंफर्मिंशन को दे दिया मानिये मंत्री पस निर्मानिये पर्स जवाब है अब क्या इश्यू है यह तो जांच के बाद पता चलेगा पूल टूटने का कारें और आप सदस को हम निश्चिंत रहने के लिए कहेंगे कि इस चीज को हम खुद भी रिव्यू मीटिंग में देख रहे हैं एक बाद जांच रिपोर्ट आ जाएगी जो दोशी होगा उस पर पूरी करवाई की जाएगी और भविश में फिर से ऐसी घटना ना हो क्योंकि आपने बताया कि कोई तस्वीर आपको भेजी गई है जिसमें क्रैक आया है इसलिए ये निन्दे लिया गया है कि सती गरस पैन को तोड़ कर नए सिरे से त्यार किया जाएगा भविश में ऐसी कोई प्रॉब्लम ना है उसको देखते हुए ये निन्दे लिया गया है अध्यक्ष महुद है मुझे पूछना है कि इनको मंत्री जी को संग्यान में नहीं है वो तो तूटा तो तूटा उसके बाद अभी एक मैंने पहले जो नया पीलर का जो कॉंक्रीट हो रहा था उसमें भी क्रैक आ गया तो ये बहुत बड़ा मुद्धा है इसको अपने अस्तर से दिखवा ले मुझे उमीद है कि अच्छे अच्छा इसे ही दिखवाएंगे मंत्री जी धन्यवाद अगर ऐसी कोई बात होगी तो जरूर देखा जाएगा इसके जान मान का नुक्सान ना हो पैसे की बर्बादी ना हो इसका सरकार जो है पूर रूप से जो है ध्यान रखने का काम करेंगे मानिये सदा साथान गरन करें